नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका आपके अपनी यूटूब चानल मरुतर क्लासिज पर तोस्तों आज बात करने वाले पीटी इटी काउंसलिंग सेकंड येर के बारे में जिसके मावे डियले का सेंड किस परकार से करें कॉलेजों का सेंड का ओप्षन अभी दिगई दे रहे खांएं कापी लोगों का मेंंट से कल से आ रहे थे कि सर कॉलेज का ओप्षन तयवीश तारिक दी गई थी लेकिन तवीश तारिक कहो गई है और कॉलेज आरहे हैं तो कॉलेज तो किस परकार से करें उसके बारे में संपुर्ण जानकारी देने वाला उससे पहले आप सोटी सी रिक्वेस्ट रहे कि कि आप इस सैनल पर पहली बार है तो सैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अगला लेटेस्ट वीडियो आप तक देज सके हैं तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट सिबसे पहले हम आज जाएंगे गूगल पर और यह पर इंट्रेनेट शालू कर लेंगे उसके बाद में यहाँ पर प्र पिटिएटी का ऑपसंट डाल देंगे और सर्ट पर क्लिक कर देंगे जैसे सर्ट पर क्लिंक करेंगे तो उसके बाद में जो option आएगा उस पहले वाले option पर click कर लेंगे जैसे ही पहले वाले option पर click कर लेते हैं तो आपकी website आजाएगी PTT की तो दोस्तो PTT की official website आगी यहाँ पर second year पर click करेंगे जो कि हमेशा ही करते हैं इस पर click करने के बाद में आप जैसे ही यहाँ पर आएंगे तो register counseling की नीशे जो option दिये गए हैं वो अभी डाले गए हैं फिल college choose तो आपको इस वाले option पर click करना है जैसे ही आप इस वाले option पर click करेंगे तो आपके सामने जो option आ जाएगा फिल शूज college option के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर जो roll number है वो डालने पड़ेंगे cell number डालने पड़ेंगे नाम डालना पड़ेंगे और father's name mother's name और जो password आपने जो पहले confirm किये थे जो फीज भरी थी उस समय जो confirm किये थे वो password यहाँ पर डालने पड़ेंगे और उसके बाद में यहाँ पर login पर click करना पड़ेंगे जैसे ही आप login पर click करेंगे तो आपके सामने इस परकार का option आजाएगा और यहाँ पर आपकी detail उपर बताई जाएगी यहाँ पर और उसके बाद में यहाँ पर college choose का option यहाँ पर दीगे दे रहा है तो आपको यहाँ पर click करना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे तो आपके सामने इस परकार से college search करने को option आ जाएगा तो यहाँ पर आने के बाद में आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर district select करना है, और यहाँ पर भी district select कर लेना है जो भी आप जितना भी district select करना साथ है, यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं उसके बाद में आप नीशे आ जाएंगे तो नीशे आने के बाद में यहाँ पर आपको कॉलेज बता दिये जाएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको डिस्टिक सेलेट करना पड़ेगा जिस भी डिस्टिक में आप कॉलेज लेना साथ हैं उसके बार में उसके नीशे यहाँ पर college बता दिये जाएंगे जिस college पर आप यहाँ पर click करेंगे तो आपको इस परकार का दिकाई देगा तो यहाँ पर हमने click किया तो इस परकार की दिकाई देता उसके बार में आपको plus वाले icon पर click करना पड़ेगा जैसे ही आप प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपका कॉलेज यहां पर बताया जाएगा अब और यहां से आप अगर कट करना साथ है कि यहां वो कॉलेज हमारे स्यूज नहीं करना तो आप माइनस पे क्लिक करेंगे तो यहां से कट होकर कि फिर यहां बता दिया जाएगा और यह सेलेक्ट करने के बाद में यहां नहीं बता जाएगा यहां बता जाएगा तो इस परकार से आप कॉलेज स्यूज कर सकते हैं उसके बाद में आप college स्यूज करेंगे तो आपको मैंने बता दिया कि यहाँ पर यह सारे college स्यूज किये गए हैं वो यहाँ पर बताएंगी और जो बाकी वो यहाँ पर बताएंगे स्यूज किये गए हैं वो यहाँ बता रहे हैं निसे आजाएंगे, यहाँ पर आपको All राजस्तान करना है, जो भी पूरे राजस्तान में कॉलेज कहीं भी आ सकती है, तो यहाँ पर Yes पर क्लिक करना है, अगर करना सारते तो कर सकते हैं, नहीं तो No पर क्लिक करना है, फिर यहाँ पर Terms and Condition लिखे हुई है, वो आप पढ़ लेनी से, और उसके बाद में यहाँ पर Proceed पर क्लिक करना है, जैसे ही आप Proceed पर क्लिक करेंगे, तो आप इस परकार से दिखेगी आपकी Detail, और आप यहाँ पर College Use किये गए हैं, वो सारे यहाँ पर आपको दिखाई देने शुरू हो जाएंगे, तो इस तरह से आप देख सकते हैं, जो भी आपने College Use किया है, वो यहाँ से आप देख सकते हैं, फिर यहाँ पर आप प्रिंट भी ले सकते हैं, यह इस परकार से प्रिंट आ जाएगी, अगर आपने Lock कर लिया है, और Save पर क्लिक करेंगे, तो आपको इस परकार से दिखेगी, जैसे Save पर क्लिक करेंगे, तो इस परकार से प्रिंट भी आपको निकलने का Option आएगा, तो यह परकार कर दोस्तों को ग्यां कॉछ शुज़ उसके बाद में अप डेट शेंज कॉलेज है तो अगर आप में कोई बदलाव करना साथ है तो इस वाले option पे क्लिक करना है जैसी आप इस वाले option क्लिक करेंगे तो इस परकार से आपको वह ही लीटेल मांगी जाए कि जो रोल लंबर वगेरा सारी वो पर करके लॉग इन हो जाना और आप जो भी बदलाव करना साथ है उसी तरह सा ओप्सन दिकाई देगा और उसी परकार से आप कर सकते हैं उसके बाद में दूस्तों यहां पर नीशे आ जाएंगे तो लॉग तो आपको लॉग जरूर करना जैसे लॉग इन हो जाता है तो यहां पर यह दिकाई देरा आपको कॉलेज वगिरा और यहां पर लॉग सूज तो इस वाले आप्सन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके लॉग हो जाएंगे फिर आप इसके अंदर कोई भी बदलाव नहीं कर सकते और यहां पर आप किये गए हैं इसी मेंसे आपको कॉलेज मिलेगी या फिर और राजस्तान किया है तो ओर राजस्तान में कहीं भी आपकी कॊलेज मिल जाएगी तो आपको लॉक्ट comes डरुरEr करना पड़ेगा नहीं करेंगे लॉग मिल पर जो आगे आपकी जानकार यह वह नहीं जाएगी उसके बाद में आप print निकाल वाँ साया या फिर print नए निकालो साथ है या फिर print नई के लिए पहले तो फिर this पर्री करकता हूं तो आप these प्रिंट पर्रолов कर आपको पसंद आई तो अगिर सक्राइब जरूर करें ताकि अगला लेटेस्ट वीडियो आप तक में सकें थैंक यू दन्यवाद जेहिं जेपार्ग